हरिओम राम राम। आज का विषय है आवर्तनी के बारे में। इसको आवर्तनी कहते हैं और मरोड़फली के नाम से भी जानते हैं। छत्तीसगढ़ी में इसको ऐठी के नाम से जानते हैं। इसकी कोमल कोमल शाखाओं को पानी में डूब करके रस्सी निकाल करके खाट में गांथने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। यह पूरे भारतवर्ष में पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, भूटान आदि, मलेशिया आदि देशों में भी पाया जाता है। वर्षा के दिनों में यह अच्छी तरह से निकल जाती है और इसमें लाल लाल पुष्प लगते हैं और यह कफ पित्त को शमन करने वाली, पतला दस्त और रक्त दोष और पेट की कृमि को ठीक करती है। हमारी माता बहनों को अगर रक्त प्रदर, श्वेत प्रदर हो गया हो, मधुमेह, रक्तस्राव होता हो, उसमें अत्यंत फायदेमंद है। यह खून को स्तंभन करने वाली और अनेक प्रकार के जो रोग होते हैं उसको दूर करती है। इसका जड़ और फली का प्रयोग किया जाता है। छत्तीसगढ़ के तांत्रिक लोग इसका फल का तांत्रिक प्रयोग में करते हैं। मैं कुछ को इसकी औषधियाँ प्रयोग बताता हूँ। आवर्तनी के फल को 500 मिलीग्राम की मात्रा में भून करके छोटे बच्चों को खिलाने से उसमें जो कृमि हो गया हो पेट में, उसको यह पूर्ण रूप से आराम पहुंचाता है। और इसी के साथ में इनका क्वाथ बना करके पिलाने से ज्वर का भी शमन होता है। इसमें मरोड़ फली और चिरायता को समान मात्रा में मिला करके देने से, काढ़ा बना करके पिलाने से कैसा भी बुखार हो उस बुखार को यह निवारण करता है। और पामा जैसे रोगों में इसका छाल फल को पीस करके पामा में लगाने से पामा जैसे रोगों का पूर्ण रूप से यह शमन करता है, यह आवर्तनी। और प्रमेह रोग हो गया हो हमारे भाइयों को तो इस प्रमेह रोग में इस आवर्तनी मरोड़ फली का जड़ का छाल का क्वाथ बना करके लगभग 10 ग्राम की मात्रा में क्वाथ में मिश्री मिलाकर पिलाने से प्रमेह जैसे भयंकर रोग को यह पूर्ण रूप से लाभ पहुंचाता है। और जिसको दस्त के साथ खून आता हो तो इसकी मरोड़ फली को पानी में भिगोकर मसल कर छान कर पिलाने से जो खून दस्त होता हो उसमें अगर ब्लड आता है वह रुक जाता है। और पेट दर्द में इसकी एक चमत्कारी प्रयोग बताता हूँ। इसका फल चूर्ण को सेवन करने से मरोड़ युक्त जो पेट का दर्द होता है उसमें यह लाभ करता है। इसीलिए इसको मरोड़ फली के नाम से हमारे आयुर्वेद के ग्रंथों में जाना गया है। और।
जिसको पतला दस्त हो रहा हो तो ये इसके एक ग्राम चूर्ण में इंद्र जौ का चूर्ण मिला करके खाने से जो पतला दस्त है उसमें लाभ होता है। और यह पेट के कीड़े में मरोड़ फली वायविडंग को समान मात्रा मिला करके काढ़ा बना करके पिलाने से पेट के समस्त कीड़े अपने आप मर जाते हैं। और जिसको कान में घाव हो गया हो तो आवर्तनी के फल को पीस करके कान में के घाव में लगाने से कान का घाव जो है जल्दी पूर्ण रूप से आराम पहुंचाता है। और इसी के साथ इनका आवर्तनी का फल का जो रस है उसको एक बूंद कान में डालने मात्र से कान का जो भयंकर दर्द है उसको आराम पहुंचाता है। आप सभी को हरि ओम नमस्कार।